असलम एलेकूम कैसे हो आप सब अलम्दलील्ला में एक देम ठीक हुए उमिद करती हूँ कि आप सब भी एक दम ठीक होंगे वा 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 व पिटारा तेरा ब्लॉक कितना अच्छे से शुड़ू होता है नहीं कि कभी अंगूल लाइट होते हैं कभी ग्रीन होते हैं क जो कभी चिकन के, तो कभी आलू अले चावल, चावल, चावल बन रहे होते हैं, तो वो चावल कौन बना रहा होता है, फ्रूट धोके रखी थी तुने और दिखाई नहीं, और काम करवाते रहती हैं बच्चों से, खाने के टेमपे प्लेट और चम्मत दिखाती हैं, शरम नह इंट्रेस नहीं है, कि खुद का खाना दिखाते रहती है, अगर दिखाना है तो फिर पूरे घर का दिखा, बच्चे क्या खाया, हजबेन क्या खाया, उनका भी दिखा, लेकिन नहीं भई, तुझे तो इसा लगता है, पता नहीं तु कौन सी, बहुत बड़ी कोई करती है, जो लोगों को इंट्रेस है, के तु खाना कप खाई, क्या खाई, कितना खाई, अरे जा मोटी स्तान है, दिन में पचास बार खाती है, तो फिर पचास बार का दिखाया करना, बैसे आप लोगों ने प्रूफ देखी लिया होगा, के ये औरत किस तरह से सब्सक्राइबर खरीद रही होती है, और इसको लगता है, कि मैं कोई चीज हूँ, लोग जानना चाते है, कि मैंने क्या खाई, मैंने कब खाई, अलाकि किसी को इंट्रेस नहीं है, क्योंकि कोई है यह नहीं देखने वाला, किसको दिखा रही होती है, यह किसको बता रही हो सबस्क्राइबरों को दिखाती है कि मैंने ये खाई मैंने वो घाई पागल औरत कितने जूट सामान का है कौनसी कीज रखी विये को कोई चीज का होश नहीं होता है और तू बोल रही है हर मेने में साफ़ सफाया करनी पड़ती है लगदी लानत है तेरे उपर और इतनी कोई ए क्या बोलू इस औरत को इतनी गिरी हुई है पर्फियूम दिखा रही है बोलती है लोग गिफ्ट देते रहे अरे रहने दे तेरे यारों के अलावा ना किसी ने तुझे गिफ्ट नहीं दिया और यहां तो तेरे यार दिये या तुझ करी दिये और बोल क्या रही है मैं बाट दूँगी इनको इसकी डेट खतम हो जाएंगी उससे पहले मैं बाट दूँगी यह तरी उकात है देख ले इसके लिए नहीं बाट दूँगी तुझ के यहा मैं किसी को मदद करने के लिए बाट हो या बुलते हैं यह करते हैं उसके लिए यह किसी को कि दूऊंगी वइस zac उए एक बार निकला था उसको और यह त落ना लिए पागल चवल ह लेटEC तो आप लोगों को क्या लगता है यह परफियम कौन इसको गिफ्टे किया होगा वोई यारों ने जिनको इसके अंदर से बास आती है तो वो लोग इसको बोलते है कि जा भी भी परफियम लगाकर थे रे अंदर से गंदी बास आ रही है और देखो कितरे सारे पर्फिम दिखा रही है कि मेरे ड्रैसिंग टेबल पर न सजे हुए रहते कब देखे हैं आप लोगों ने सजे हुए सारे चुपा के रखी थी और अब निका लिए बाहर और बता रही है कि मुझे गिफ्ट आते रहे है चल जूटी और ये तो बोलती है कि ये वाला बैटरूम में यूज नहीं करती हूँ ये वाले बैटरूम में कुछ भी नहीं है ये वाले बैटरूम में गर्मी लगती है सीधे दूप आती है ये है वो है तो ये इतना पसारा ये बैटरूम में से कैसे निकला पिटारा मैंने बोली थी न आप लोगों को कि ये बैटरूम ये यूज करती है ये बच्चे लोग के बैटरूम में नहीं सोती है ये गोंचों के साथ नहीं सोती है ये अलग से ये बैटरूम में सोती है और यहाँ पे इसमें अपना अलग से वो जो होता है ना हनीमून रूम बना के रखी थी यहां पर मूँ काला करती है यह और देख लो कितनी सारी चीजे यह बैटरूम में से निकली इतने पसारे निकले के इसको बाहर से लड़के बुलाने पड़े पसारे हटाने के लिए रमदान था तो उससे गदा मदूरी करवाती थी अब कोई है नहीं इतना गदा मदूरी करने वाला गोचु ने भी अपने आपको कुछ समझना तुरू कर दिया है तो उसने भी मना कर दिया कि इतनी गदा मदूरी मेरे से नहीं होगी तो फिर इन लोगों ने बाहर से नौकर को बुला के मतलब के वही मज़ूरों को बुला के और उनसे इसने यहां के पतारे अटवाई सोचो और बोलती क्या है हमने यह कर दिया हमने वो कर दिया अरे भाई तुम लोगों से कुछ नहीं होता जब से पैसे आये ना तो तुम लोगों को ऐसा लगता है पैसा दो और अपना है ना जो काम चोरी पना है ना वो किसी और के उपर डालो और उनसे काम करवा के क्रैडिट कुद ले लो इतनी घटिया हो रहत है और बिकारन बोल के रहे है दुबई गई ती महा ते कुछ गिफ्ट थे मलेशया गई ती महा ते कुछ गिफ्ट थे कौन से गिफ्ट इसको मिले थे याद है आप लोगों को कितना चूड बोलती है ये जब इसको gift मिलता है न तो ये न दिखावा कर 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 न सब को पका देती है कि देखो मुझे gift आया है gift आया है और जब नहीं मिलते है न तो फिर ये दिखाना भी मतलब बात करना भी शरम आती है इसको कौन मिला था इसको मलेश्या में किसने गिफ्टे दिया इतनी मत्पार है पिटारा कौन दुबई में मिला था कौन गिफ्टे दिया तुझे मतलब यही है न तुँ वहाँ पे भी धंदा करने के लिए गई हुई थी और मर्दों ने तुझे गिफ्टे दिये जो के तुब बताएंगी कैसे सरम कर ले पिटारा खुद की पूल खुदी खुदी खुदती है और देखो इसको कोई पार्सल आया है यह पागल औरत बोल रही है के मैं पुरे घर की साफसपाई हर मांस करती हूँ हर चीज में यह जताती है के मुझे सारा कुद देखना होता है मैं घर भी देखती हूँ, मैं शुटिंग भी देखती हूँ मैं बिजनिस भी देख रही हूँ, मैं घर के काम भी करती हूँ काना वना बनाना यह भी करती हूँ और इसको यही नहीं पता कि पार्सल के कहां से आया है किसने मंगाया है और अम्मा बनके इसकी आवाज यार इसकी टोन सुनोगे ना अम्मा बनके यह सवाल करती है यह किसने बेजाए यह किसने मंगाया है और गोचु गोचु ऐसे भीगी बिलनी बन के नहीं तू मैंने तू नहीं मंगाया अरे पिटारा जरा है न अपनी टोन सही कर इतना घमंड अच्छा नहीं है और थोड़ी सी न अपने अंदर वो लेकर आ के तुझे कुछ को पता हो के कौन क्या ओडर कर रहा है पूरा घर बैठके ऑनलाइन ओडर करते रहता है हराम के पैसे आ रहे उड़ाते बैठे रहो आए दिन पार्सल आते रहते हैं और इस जैड और अउरत को ये भी नहीं पता होता है के मंगा कौन रहा है और जो पता मंगा है उसका कुछ पता ही नहीं है के कौन मंगाया कौन नहीं मंगाया क्या चीज में काम आता है क्या नहीं आता है और अम्मा की तरह पूछ लिए बताओ ये कौन मंगाया है लग दिल लानत है से तरे पर और वो पार्सल को लेके कोने में बैठ गई इसे अपर 10 मिनिट की वीडियो बना दी कांटेंट की भूकी औरत गटी औरत बताओ इस पागल ने ये जो टेबल दीख रही है न ये टेबल इसने खरीच के लेकर आई थी बताद होता आप लोगों को जब इसके आंग में आता था और सितारा के आसमान के ओपर ये पागलों वीडियो डालती थी तब ये टेबल इसने खुद करिसके लाई थी और यहां पर आने के बाद में ये टेबल कभी नजर नहीं आई और इस वीडियो में क्या बोल रही है ये टेबल हमें मिली है अब इसके ओपर हम चायवाई पियेगी पसन से पिटारा तेरे पे तो जितनी लानत भेजी जाए ना उतनी काम है ये सारी चीज़े तुझे मिल रही है तेरे ही घर में इतनी पागल है तू ये सारी चीज़े तो पैक करके समाल के रखने वाली चीज यह ऐसा नहीं है के रोड पेसे ठेले पेसे खरी दी अच्छी खासी महेंगी चीज़े यह लेकिन इसको कदर नहीं है और इसको हेल्प करो और इसको पैसे भरो इतनी लांती और रही और बताओ हैंगल में कपड़े लटका के और वो कपड़ों को वैसे ही रखी है यार कौन ऐ के दिखावें के लिए मतलब इसका एड़ोटाइजिंग करने के लिए उसके पर कभर चड़ाके रखतें पनी चड़ाके रखतें के दूलमटी ना बैठे लेकिन यह पागल पूरे कपड़े एंगल में लगा के और वो इस्टेंड पे लगा के और वैसे ही खुले रख दिये चिपलक बंदगी कर सकती है दूल मट्टी लग सकती है इतना सब हो सकता है लेकिन इस पागल ने सारे इसे खुले रखी है बाकी ये जो बच्चों के कपड़े छाट वाट के निकाली है जो कुछ के निकाली है अब ये मेरा ब्रैंड मेरा ब्रैंड बोलके देखना वो सारे कपड़े भी ये सेल करेंगी सारे कपड़े ये बेचेंगी क्योंकि ये बाट बाट के ठक गई है कि सबको फ्री में क्यों बाटू और कहां बेचूं याद है अप लोगों को इसने तयबा और आयत के बड़े के उपर जो इसने कपड़े मंगाई थी वो पागलों जैसे बड़े बड़े फ्रॉक बाद में इसने बोली कि वो फ्रॉक मैं वापीस बेच रही हूं तो मुझे आदे दाम में उसका पैसा वापीस मिल रहा है फिर वो फ्रॉक नजरी नहीं तो इसके खांदान में किसी के उपर नजर आई तो वो फ्रॉक में किसी जानने वाबी को बेचिये बताओ तो जब वो फ्रॉक बेच सकती है तो यह सारे कपड़े नहीं बेचेंगी यह सब कपड़ें बेचेंगी इसको ना भू पैसे की और लोग बोलते हैं यह चैनल से इसे के लिए इतना मरती है कि आप लोगों को नहीं लगता कि ये बाटने की वजाए इन चीजों को सेल करेंगी ये तारे पुराने इसके कपड़े के बच्चों के कपड़े सूध ये वो हर एची सेल करेंगी देखना आपनो और फिर से या औरत ने इतना बड़ा जूड बोल होगी कितनी फ्रोड हरो तो तुम कितनी बार मैंने प्रूब दे चुकी हूं कि तु बच्चों के साथ में नहीं सोती है तु ये रूम में सोती है और रही बात के इस्टूडियो का तो जब तू सारा काम तूने बोली थी कि मैं शूट नहीं करूंगी वहां पे मेरे कारिग तो देख लो कितनी फ्राइब हो रहते कितनी जूटी हो रहते कि अब पर इस्टूडियों के नाम पर और वो ब्रैंड का ये कर ने कप्ड को एड़िटाइजिंग करने के नाम पर तू रोज रोज तैयार हो के और पिर अपने कस्टमर को कुछ करेंगी तूग भी बोलती थी बन के तवायब वह बन के तू अपने आपको ये करेंगी अपने आपकी नुमाइश करेंगी दिखाएंगी कि देखो मैं कितनी पुपसूरत दिखरी हूं आओ मेरे पास में न और फिर आप लोगों को पते हिए क्यों आप कैमरा फिर ये मेकप करती है तयार होती है रोग तो ये गंदे काम करने के पीछे है न ये सारा कुछ इसका ड्रामा है ये स्टूडियो बनाना मोटल बना ये गंदे काम को छुपाने के लिए ये सारा कुछ कर रही है और जो ये बोल रही है मैं यहां पे नहीं सोती थी पिटारा तो यहीं सोती थी और इसके लिए मैं प्र उताराने ये भी बोली है के ये चले कुछ दिखाई भी फलंहां लगा भी था अटाये तलक के सारा कुछ सेट हुए तलक के इसने शुरू से यह इंड गाई प सब नहीं नहीं है तो यह समयwydd और को दोन पहले को लिए तो मैं टैम मिला तो आज जाओंगी नहीं तो यह已uri हुई तो लिए इसने वीडियो बना के नहीं डाली इसके लिए इसने वीडियो से छुटी ली थी और जूड बोल रही है ये कि मैं इस कामों में लगी हुए कि और ये टी सिश्टर और ये मिलके न लोगों को बना रहे हैं बेवकूप ये दोनों सुरू से आज सलक के मिले हुए लोगों को तो बना ही रहे है अपनी लीगल टीम को भी वो बेवकूप बना रही है ये जता के के नहीं मैं तो इससे रिस्ता नहीं रखना चाहती हूँ मैंने तो इससे कोई रिस्ता नहीं रखी हूँ यह बेवकूप बना रही है बता के हलाके यह गई है टीस इस्टर के घर पे और बोल रही है मैं यह सब प्राम में लगी थी दर फिटे मुझ तेरे और आप लोगों को यादी होगा के वो इसका रितिक रोसन भी आया हुआ था है ना तभी भी इतने चुटी कर ली दिन बर इसने टीस इस्टर को टा 하면 दी रात को रितिक रोसन को टाن दी इसके लिए फिर इसको टाइम ही नहीं मिला के यह वीडियो डालती वैसे तो इन लोगों ने थोड़े दिन पहले वीडियो बना के बोलेते के हमारे घर पे कोई रिस्तेदार ना आवे तो फिर वो काशिप क्यों आया था वो भी तो तुम लोगों का रिस्तेदार है ना क्या करने के लिए आया था क्या कांड की ये तुम लोगों ने पीछे पीछे जो तुमने कैमरे में दिखाई ता लग के नहीं और तु बोल रही है तु ये सब कामर में लगी हुई ती लांती औरत और आप लोगों को बहुत जल्दी है न ये कोई और बैटरूम में नजर आएंगी या तो अंवा के बैटरूम में या तो फिर सईयबह वाले बैटरूम में नजर आएंगी ये करतो दी ये उपन बैटरूम का ड्रामा लेकिन वहाँ पर ये नजर भी नी आएंगी और वो सारा कुछ भी जादा दिन सेटब रहेंगा निया आप देखना सारा भंगार हुआ मैस हुआ गंदगी हुआ पड़े रहेंगा एक बात बता पिटारा भे शरम कटिया हो रहा थी है जो तू सिल्वर प्ले बटन बता रही थी कि यह हम स्टूडियो में लगाएंगे शरम तो वैसे भी तुझे आती नहीं है एक बात बता लोग कूछ रहे हैं कि एक साल होने आया तेरा मिलियन होके लोगों के तो पंदरा दिन-बीस दिन ज़्यादा ज़्यादा एक मैना इससे टाइम में लोगों के गोल्डन प्ले बटन आ चुके होते हैं तेरे क्यों नहीं आया पिटारा तेरा golden play button क्यों नहीं आया लोग सवाल कर रहे होते हैं उसका जवाब क्यों नहीं दे़ती है ऐसे तो तो एक एक कमेंड का जवाब देने आ आ जाती है तेरे supporters को तूँ जलील करने आ जाती है उनको गालियां खिलूआने आ जाती है जब लोग तेरे golden play button का सवाल करते है तो उसका जवाब देने क्यों नहीं आती है बताना आके कि तुन्हें फ्रॉड करके फेक सब्सक्राइबर लेके तुन्हें मिलियन की थी और तु डेली यहां पर जो व्यूज आ रहे तुझे वो फेक है वो तु खरीद खरीद के दिखावे के लिए क्योंकि तेरी एगो को बड़ा ही बुरा लग जाता है ठेस पहुझती है कि तुझे एकाद लाक अगर व्यूज आएंगे या उससे काम आएंगे तो लोग बोलेंगी थी के तेरी आउकात के हिसाफ से तुझे व्यूज आ रहे है तो इसके लिए तु व्यूज खरिचती है डेली का तो यह वजह से जब तेरा चैनल चेकिंग हुआ तो पता चला के तुने तो इसके पर फ्रॉड किये तुझे फिर वहां से रिजैक्शन मिल गई सिल्वा गोल्डन प्ले बटन का जो बटन होता है न जिस पर हम अपलाई करते वही तेरा उपन नहीं हुआ लोगों को यह भी तो बता ना घटिया और उरत उन्हें तो यूटूब को भी नहीं चोड़ी वहां पर भी तुन्हें फ्रॉड करी इतनी त फिर भी रहते है कुछ भी आहेंगा तो बलेंगी कपड़े नहीं कपड़ेने जारी हूं कपड़े नहीं कपड़े नहीं पिठारा बख कर दें पागल औरत इतना पॉन पागलोगी तरह जमां कर करके रखता ऊथा है और इसे गंदय गंदय जैकिटे है पहलेgua प्रुड़ बचों का खयाल नहीं रखता है ड़ल देग बचों के प्राइब देखब सपर्वें500 ऐलाती है तकके तो पई ठीक रहे थांफिक रहता है इसको यह संसन ऑनी दोक्टर को दिखा इन पही पई THIS जो पेड़िये यतनी यह काम चोर और बोल रही है इसको डॉक्टर को दिखाए हम लोगों ने बोल रही है आप पैर में पानी तक के नहीं लगने दूंगी जबके डॉक्टर बोलते है अगर जकाम हो तो हलके गरम पानी से इसको रोज साफ करो डिटॉल से साफ करो फिर उसके अपर क्रीम गटिया और तो काम चोर को बच्चों के अपर कोई तावज्यों नहीं कोई ध्यान देना नहीं बच्चे सड़ रहे हैं बच्चे बिमार पड़े हुए हैं कोई इसको लेना देना नहीं आई बड़ी इस्टूडियो बनाएंगी और मॉडल बनेंगी जहां पर ध्यान देना इसको घटिया को इसके बच्चे जाके डर डर के मैकरोनी ऐसे दूर से फैंक फैंक के मैकरोनी बनाने की कोशिश कर रहे थे इसकी यह ताइबा तो चो यह औरत कितनी काम चो रहे इसको कोई चीज से कूछ लेना देना नहीं है विडियो की लेंद बढ़ानी थी तो किचन में चली गई वरना आपको तो यह कभी किचन में नजर नहीं आती है थूसते हुए जरूर नजर आती है कि मैं यह खा रही हूं मैं वह खा रही हूं और भाई आठ पिर से आके जूड़ बोली कि मैं डाइट कर रही हूं दो दिन से मैं डाइट कर रही हूं और मैं पतली लग र इतना ठूस यहितना खाती है कि हूं तू दिक ढ़ने की एक हाद होती एंद ईससे पहले वाले वोले में खुद ही भूर रही थी कि में मोटी हो गयाू तो मेरे पहर बहूत लोते हो गए हैं मुझे चपले नहीं आती है और एक दिन बाद आके बोल रही है कि मैं पतली हो गई है देख लो कितना बेवकूब बनाती है यह अच्छा कितनी मकार और जूटी ओरत है इसने गोच्छु को बोली कि आप मुझे वर्क्शॉप पे लेके चलो उसके बाद में म दिखाती है कि बच्चे और सब कोई सो रहे हैं तो वहाँ पर गोच्छु भी सो रहे मतलब कि हुँ नहीं वह धतना दिन बीस चुने यह वर्कशों का विडियो डाली थी वाहँ compiler दिखाई ती तो नई दिखाने का और बाद में सराइजां कितना जूड बोलती गारी negatif न प्रपर ब्लाक व्लाग बनाँ गी मुझे व्लाक बनाने के लिए बहुत डिश्टब हो रहा है दिली नहीं करता ओ भैई तुने का बनाई यह प्रॉपर व्लाग जो तू अब बनाएंगी तू बोल रही है अभी मैं डिश्टब हूँ मैं अभी अपने काम की वज़े से डिश्टब हूँ तो तू तो हमेशा ते तीन साल से ही तू डि पर व्लाग आती है बेवकूप बनाने के लिए गटिया और चले इस वीडियो को करते हैं यहीं पर वीडियो कैसी लगी कमेंट में जिरूर बताना वीडियो पताना आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करते ना मिलते नेक्ट वीडियो में लापीश